हेलो दोस्तों क्या आप शौपसी एप में अपना खुद का एड्रेस डालना चाहते हैं दोस्तों होता क्या है कि यहां पे आप कोई भी सामान को मंगाना चाहते हैं तो यहां पे आपका एड्रेस जो है डालना जरूरी होता है और दोस्तों आपको नहीं पता है कि यहाँ पर अपना address कैसे डाले और उसी address पर अपने सामान को कैसे मंगाए तो आज आप इस वीडियो को बिना escape किये हुए last तक देखिएगा आपको यह समझ में आ जाएगा कि कैसे आप shopsy app में अपना address डाल सकते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी request है आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों शॉपसी एप में अपना address डालने के लिए सबसे पहले हमें शॉपसी एप को open कर लेना है इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर शॉपसी एप का home page कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक account का option देखने को मिलेगा simply आपको यहाँ पर account वाले option पर क्लिक करना है जैसे दोस्तों account वाले option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का page open हो जाएगा दोस्तो आपको यहाँ पे करना क्या है यहाँ पे आप देखेंगे तो एक option है यहाँ पे my billing detail simply आपको यहाँ पे my billing detail वाले option पे Click करना है जैसे आप यहाँ पे Click करेंगे तो आपके सामनी इस तरीके का page open हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे आप अपना address डालने के लिए यहाँ पे आप देख पारे लिखा हुआ है my billing address तो simply आपको इस पे क्लिक कर देना है जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपकी सामने इस तरह के का page open हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पारे लिखा हुआ है billing address तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस box में अपना नाम लिख देना है उसके बाद आपको यहाँ पे address में आपके घर का पता जो है यहाँ पे डालेंगे उसके नीचे आप देखेंगे तो लिखा हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने address को डाल दिया है आप भी अपने address को इस तरीके से डाल देंगे डालने की बारऄ्द आपको यहाँ पे save वाले option पे click कर देना है जैसे दोस्तों आप save वाले option पे click करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का page open हो जाएगा दोस्तों यहां पर आपका एड्रेस जो है यहां पर आपको देखने को मिल जायागा अगर आपको इसमें कोछ भी चेंज करना है तो यहां पर आपको अपडेट वाले आप्शन पर क्लिक करके आपको यहां से अपडेट करना है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह सम सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक कर दें